दोस्तों स्वागते आप सभी का हमारे चानल Study for SSC में अगेन नोटिफिकेशन SSC का आजा हुआ है आज CHSL से रिलेटेड भी नोटिफिकेशन है और साथी CGL से रिलेटेड भी है CHSL का लास्ट हमने देखा था कि 19 तारिक तक टेप आपकी एकस्टेंड की गई थी 16 से फिर भी सर्वर में प्रॉब्लम रहा बच्चों ने फॉर्म फिल करने में फॉब्लम हुई नहीं फिल कर पाए कमेंट्स में बताया था तब ही उमीद थी कि जो अपने नजर में लिया हुआ है या फिल नहीं हो रहा है इसलिए उसमें 16 से 19 किया तो उसको यह भी दिख रहा होगा कि इन 4 दिनों में भी फिल नहीं हो रहा है तो लेट एक्सेंड होना लासमी दिखाई दे रहा था वही चीज हुई है साथी साथ CGL 2020 का आपका एक्जाम का नोटिफिकेशन आने वाला था 21 तारीक को तो उसमें भी डिले हुआ है क्या कुछ नोटिफिकेशन में सामने है मैं पढ़के एक बार बता रहा हूँ अगर आपको क्लियर नहीं दिख रहा है तो सब्जेक्ट है कंबाइंड हाईयर सेकेंडरी लेवल एक्जामनेशन 2020 लास्ट देट उसमें साथ दिन का इंक्रीमेंट आपको देखने मिल रहा है यानि अब आप 26 तारिक तक यानि एक हफते का टाइम आपको और मिल गया है फॉर्म भरने के लिए आप फॉर्म फिल कर सकते हो साथी साथ अगर आप चालान वगेरे के थुरू आपकी पेमिंट करने वाले हो आउनलाइन नहीं करने वाले हो तो आपके पास 30 तारिक एक ता टाइम है साथी साथ जो तीसरे नंबर पर आपको यहाँ पर दिख रहा है no further extension of the last date will be granted और साथी साथ बता रहे के further extend नहीं होगा तो extend करके एहसान तो नहीं कर रहे है हमारे उपर जो time इनों ने दिया है वहाँ पर website को server को solid रखना इनकी जिम्मेदारी है नकी students की students चाहे first day form फिल करें या 30 day last day वो तो हम सहुलत के लिए बोलते हैं कि पहले कर देना वरना हमारी choice है आपने 30 दिन बोला है तो आपका सर्वत 30 दिन ठीक रहना ही चाहिए अगर नहीं है तो extend करके देना आपका काम है ठीक है फर्दर अब तीसरे नंबर तीसरा point आपको दिखाई दे रहा तो कल आज की date में notification आना चाहिए था आपका CGL का लेकिन वो भी extend होने वाला है आज 19 तारिक को मैं वीडियो बना रहा हूं परसों आना था 21 को लेकिन अब वो नहीं आएगा अब कब आएगा 29 12 2020 को आएगा हो सकता है सर्वर में problem चल रहा है इसले इनोंने इसको थोरा delay किया होगा CHSL के वज़े से लेकिन हम उमीद करते हैं कि आने वाली जगों पर SSC ऐसा नहीं करेगा क्योंकि आपका CT की भी आगे प्रोसेस शुरू करनी है उसमें CGL को डाला जाएगा CGL की वेकंसी उसके अंदर डाली जाएगी एक सेपरेट वीडियो में उस सारी चीज़े हम लो ऑगे CGL की भी आगे सेपरेट।